तो ओके स्टूडेंट्स, हम नेक्स्ट टाइप के क्वेश्चन देखते हैं। तो नेक्स्ट टाइप क्वेश्चंस में वो क्या करा है सर, क्वेश्चन लगा दीजिए पहला। तो नेक्स्ट टाइप जो हमारा स्टार्ट हुआ है, नेक्स्ट टाइप, ठीक है, इसमें क्या कह रहा है, क्वेश्चन पढ़ के देखते हैं। क्वेश्चन कह रहा है कि ना कोई वस्तु है जिसको बारह सौ पचास रुपये में बेचा जाता था पहले, पर अब उसे बारह सौ पचास रुपये की जगह कितने रुपए में बेचा जा रहा है, हजार रुपये में। अब क्वेश्चन कह रहा है कि बारह सौ पचास रुपये में बेचने पर भी अगले को घाटा हो रहा था, लॉस हो रहा था, तो हजार रुपये में बेचने पर भी लॉस हो गए, तो हमें पता ही लग रहा है साफ साफ। पर आप देखोगे कि पहले जितना भी लॉस हो रहा था हमें पता नहीं है, पर अगर मैं इस वस्तु को हजार रुपये में बेचने लग जाऊं तो मेरे घाटे में, मेरे लॉस में ढाई सौ रुपये की वृद्धि हो जाएगी। पर क्वेश्चन के अंदर जहां उसे ये लिखना चाहिए था कि उसके घाटे में जो उसकी हानि है उसमें ढाई सौ रुपये की वृद्धि हो रही है, उसकी जगह उसने लिख दिया है कि उसे दस प्रतिशत की क्या हो रही है, हानि में वृद्धि। मतलब जहां पर उसे ढाई सौ लिखना चाहिए था वहां पर उसने परसेंट लिख दिया है। मतलब इस हानि को उसने प्रतिशत में बता दिया है कि ये जो ढाई सौ रुपये की हानि है प्रतिशत में देखी जाएगी तो दस प्रतिशत बनेगा। तो मैं कह सकता हूं कि या तो प्रतिशत में इसे दस प्रतिशत बोल सकते हो या आप बोल सकते हो कि हानि ढाई सौ रुपये की हो रही है। अब क्वेश्चन पूछ रहा है कि जो ये वाली वस्तु है उसका खरीदने वाला मूल्य बताइए, क्या कॉस्ट प्राइस। और हमें पता है कि अगर दस प्रतिशत ढाई सौ के बराबर है तो आप सौ प्रतिशत भी निकाल सकते हो। आप पूछोगे सौ प्रतिशत क्यों, तो अभी तक हम यही तो सीखते आए हैं कि खरीदने वाला मूल्य अपने आप में हंड्रेड परसेंट होता है। खरीदने वाला मूल्य मतलब कॉस्ट प्राइस। तो सौ प्रतिशत बनाने के लिए इसके साथ सौ जीरो ही मल्टीप्लाई और इधर भी जीरो, तो ये हंड्रेड परसेंट इक्वल टू कितना आ गया, पच्चीस सौ, ढाई सौ रुपये, ठीक है, टू थाउजेंड फाइव हंड्रेड, और यही हमारा आंसर आ गया। इसी तरह से नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं अगला। तो अगले दो क्वेश्चन इसी तरह से अगर आप करोगे तो बहुत ही ईजी लगेंगे। हाँ, फोर्थ क्वेश्चन तक जब जाएंगे तो थोड़ी सी उसकी कैलकुलेशन में दिक्कत आएगी। हाँ, सेकंड क्वेश्चन ट्वेंटी वन क्वेश्चन लगा दिए सर। तो ट्वेंटी वन क्वेश्चन देखते हैं क्या करा है। तो ट्वेंटी वन क्वेश्चन पर आते हैं, तो हम देखते हैं ट्वेंटी वन क्वेश्चन क्या करा है हमारा। तो क्वेश्चन कह रहा है कि पहले जो वस्तु तीन सौ चालीस रुपये में कोई आर्टिकल है थ्री फोर्टी रुपये में बेचा जा रहा था, पर जब भी फायदा हो रहा था, प्रॉफिट तब भी हो रहा था, पर अगर तीन सौ चालीस में बेचने में फायदा हो रहा था तो फायदा तो तीन सौ पचास में बेचने पर भी होगा। पर अगर रुपए में देखा जाए तो आप देखोगे कि दस रुपये ज़्यादा का फायदा मिलेगा। पर क्वेश्चन ने इस दस रुपये की जगह क्या लिख दिया है कि जो फायदा है वो प्रतिशत में दे दिया है। जहां पर पाँच प्रतिशत लिखा है वहां पर लिखने हो तो दस रुपये भी लिख सकता था, पर वहां दस रुपये की जगह उसने प्रतिशत में दे दिया कि उसे पाँच प्रतिशत ज़्यादा की फायदे में वृद्धि होगी, मतलब फाइव परसेंट एक्स्ट्रा मिल रहा है प्रॉफिट। तो मैं कह सकता हूँ फाइव परसेंट बोल लो या फिर टेन रुपीज़, दोनों आपस में बराबर है। और हमें निकालना क्या है, हमें निकालना है खरीदने वाला मूल्य। खरीदने वाला मूल्य मतलब कॉस्ट प्राइस, और वो क्या होता है अपने आप में हंड्रेड परसेंट। तो फाइव परसेंट अगर टेन के बराबर है। तो इसे आप बना सकते हो क्या हंड्रेड परसेंट आसानी से? दो तरीके हैं। देखिए पहला तरीका, या तो आपके साथ इसके साथ ट्वेंटी की मल्टीप्लाई और इधर भी ट्वेंटी की, अगर आपकी कैलकुलेशन ज़्यादा अच्छी है तो आपको ये पता लगेगा ये हंड्रेड परसेंट इक्वल टू कितना हो जाएगा, टू हंड्रेड, और यही हमारा आंसर है। या फिर दूसरा तरीका क्या हो सकता था, आप हर बार वन परसेंट की वैल्यू निकाल लो, हमेशा वन परसेंट की वैल्यू। अब वन परसेंट की वैल्यू कैसे निकाली जा सकती है, आप जितना कटता है काट दो, फाइव से कितने पे आएगा टू पर, तो जो भी वन परसेंट की वैल्यू आती है हमेशा उसके आगे दो जीरो लगा दो, वही हमारा क्या हो जाता है आंसर। तो या तो दो, दो जीरो यहाँ, ये हंड्रेड परसेंट हो गया, ये जैसे आपको सही लगे, या तो वन परसेंट की वैल्यू निकालो, उसमें कैलकुलेशन थोड़ी सी जिसकी बहुत कमजोर है उसके लिए आसान रहेगा, नहीं तो डायरेक्ट पता होना चाहिए भाई पाँच के साथ बीस की मल्टीप्लाई यहाँ बीस की यहाँ, जैसे आपको अच्छा लगे। सर ट्वेंटी टू क्वेश्चन लगाइए। तो ट्वेंटी टू क्वेश्चन जब हमने देखा तो ट्वेंटी टू क्वेश्चन क्या कह रहा है, तो आप ट्वेंटी टू क्वेश्चन पर आए तो आपको पता लगा क्वेश्चन ने कहा है कि चार सौ रुपये के स्थान पर, मतलब जहाँ हम फोर हंड्रेड की बेच रहे थे, हानि हमें तब भी हो रही थी। बच्चों को दिक्कत ये होती है, बच्चों को लगता है कि चार सौ की जगह तीन सौ पचास रुपये में बेचने पर हानि हो रही है। ऐसा नहीं है, क्वेश्चन ये कह रहा है कि हानि तो चार सौ पर भी हो रही थी और हानि अभी भी हो रही है, पर हाँ हानि में पहले से फिफ्टी रुपीज़ का इंक्रीमेंट हो गया, पचास रुपये की वृद्धि। पर क्वेश्चन के अंदर जो पचास रुपए की जगह प्रतिशत में लिखा हुआ है कि हानि में पाँच प्रतिशत की जो लॉस में फाइव परसेंट इंक्रीज हो रहा है, मतलब जहां हम पचास रुपये लिख सकते थे वहां उसने प्रतिशत दे दिया कि पाँच प्रतिशत। तो कहीं ना कहीं जो ये पचास रुपये की हानि है, इसे अगर हम प्रतिशत में निकालते तो ये क्या आ जाता है कि जो हानि हमारी पाँच प्रतिशत के बराबर आती है। तो पचास किसके बराबर है, पाँच प्रतिशत के। या तो ट्वेंटी मल्टीप्लाई कर लो या फिर वन परसेंट की वैल्यू निकाल लो, तो वन परसेंट कितना आ जाएगा टेन, और सौ के लिए दो जीरो यहाँ और दो जीरो यहाँ, और यही क्या आ गया हमारा खरीदने वाला मूल्य कि कहीं ना कहीं वो वस्तु का कॉस्ट प्राइस इतने रुपए रहा होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। सर नेक्स्ट क्वेश्चन लगाइए। तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं ट्वेंटी थ्री, बहुत ही प्यारा सा क्वेश्चन है, ध्यान से समझेंगे क्या कहना चाहता है। तो ट्वेंटी थ्री क्वेश्चन देखते हैं क्या कहना चाहता है। तो ट्वेंटी थ्री क्वेश्चन पर आए तो क्वेश्चन कह रहा है कि बिक्री कर, मतलब क्या हुआ होगा कि जब कोई वस्तु खरीदी जाती होगी और इस बार अंकित मूल्य दे रखा है कितने, एट थाउजेंड फोर हंड्रेड, कह रहा है इस पर कोई व्यक्ति पहले थ्री वन बाई टू साढ़े तीन प्रतिशत का टैक्स दे रहा था, अब दे रहा है three one by three percent. तो कह रहा है पहले से कितने रुपए कम टैक्स देना पड़ रहा है उसे। तो आप देखोगे कि भाई पहले इतना टैक्स दे रहा था, अब दे रहा है इतना। अगर मैं परसेंट में पूछूं तो परसेंट में आप क्या देखोगे कि परसेंट में इन दोनों को माइनस करोगे, सॉरी ये थ्री वन बाई थ्री है, तो जब प्लस माइनस करेंगे इनको तो ये आ जाएगा हमारा seven by two percent minus ten by three, और जब इसे पूरा कैलकुलेट करेंगे तो ये आ जाएगा हमारा सिक्स, ये आ जाएगा हमारा ट्वेंटी वन माइनस ये आ जाएगा ट्वेंटी, मतलब वन बाई सिक्स परसेंट। क्यों ये परसेंट में चल रहा है इसलिए वन बाई सिक्स परसेंट। तो ये वन बाई सिक्स परसेंट है क्या? ये वो है कि जो अब टैक्स देना पड़ेगा इसके ऊपर, वो इतना परसेंट कम देना पड़ेगा। तो कहीं ना कहीं जो भी आपकी जेब से पैसा जा रहा था, अब इतना प्रतिशत तो कम जाएगा ही जाएगा, और इतना प्रतिशत किसका, इसका। तो इसका जब मैं वन बाई सिक्स परसेंट निकालूंगा तो परसेंट क्या हो जाएगा, नीचे जाके सौ, दो जीरो से दो जीरो कट के छः से कितने में जाएगा ये, फोर्टीन पर। तो यहाँ से मुझे पता लगा अब पहले से चौदह रुपये कम देने पड़ेंगे। ये हमारा आंसर हो गया। तो आपने देखा ये टाइप खत्म हो गया। ये बहुत ही छोटा सा टाइप है, कभी-कभी इस पे क्वेश्चंस आए थे। नेक्स्ट टाइप पर चलते हैं अब, ठीक है। तो नेक्स्ट टाइप पर आते हैं, क्वेश्चन लगवाता हूँ अभी एक अगले।